अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं उसामा जावेद Apna Teacher के प्लेटफॉर्म से, और आज हम एक कॉन्सेप्चुअल वीडियो लेकर आए हैं रिगार्डिंग इनसेंटर एंड सेंटरॉइड। और ये दो वो टर्म्स हैं जो क्या हमारे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स को अक्सर कंफ्यूज रखती हैं। उन्हें समझ नहीं आता कि इनसेंटर जो है वो आपके पास किस पॉइंट को कहते हैं और सेंट्रोइड जो है वो बेसिकली क्या पॉइंट है। सही, तो इसे समझने से पहले पहले तो ये बात जो है अपने माइंड में रख लीजिए कि ये दोनों जो टर्म्स हैं आपके पास ये सेकेंड ईयर प्री इंजीनियरिंग में यूज़ होंगी, जो हमने चैप्टर नंबर टू इस प्लेलिस्ट के अंदर स्टार्ट किया हुआ है। इसमें ये आगे टर्म्स आएंगी, इनके फॉर्मूलाज भी आएंगे। तो उन चीज़ों को डिस्कस करने से पहले हमें इसका कॉन्सेप्ट सीखना पड़ेगा कि इनसेंटर और सेंट्रोइड आपके पास क्या होते हैं। तो इन्हें समझने के लिए हम चलते हैं क्लास मैट्रिक की तरफ, जहाँ पे हमने सीखा था इंस्क्राइब सर्कल और सर्कमस्क्राइब सर्कल। याद होगा आप सबको जब हम इंस्क्राइब सर्कल बनाते थे, इंस्क्राइब सर्कल बेसिकली आपके पास ऐसा सर्कल होता था जो कि किसी ट्रायंगल के अंदर बने, और सर्कमस्क्राइब सर्कल आपके पास वो सर्कल होता था जो कि किसी ट्रायंगल के अराउंड बने। सही है, उस ट्रायंगल के बाहर बनता था बेसिकली, और तीनों वर्टिसेस को क्या करता था, टच करता था। लेकिन अगर हम इंस्क्राइब सर्कल की बात करें तो वो तीनों साइड्स को टच करके जाता था। सही, तो यहाँ पे हमारे पास एक तो टर्म है सेंटरॉइड। तो सेंट्रोइड से एक बात जो है आप अपने माइंड में रख लीजिए कि जब भी हम सेंटरॉइड की बात करेंगे तो उसमें क्या आएगा, हमारे पास मीडियन आएगा। सही है, मीडियन का मतलब क्या होता है, अगर आप एक ट्रायंगल की डायग्राम लें, सही, और इसकी जो ये साइड्स हैं इसको बाइसेक्ट करें। किसको बाइसेक्ट करना है, हमें साइड को बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट का मतलब हाफ करना है। तो ये जो हाफ हो रहा है बेसिकली ये बाइसेक्टर आपके पास क्या कहलाएंगे, मीडियन कहलाएंगे। और ये जो पॉइंट होगा, ये पॉइंट ये आपके पास क्या कहलाएगा, मिड पॉइंट कहलाएगा। किस लाइन का, अगर ये हमारे पास वर्टिसेस आ रही हैं ए बी सी, तो ये जो पॉइंट है ये मिड पॉइंट होगा ए सी का, ये जो पॉइंट है ये मिड पॉइंट होगा बी और सी का, और ये जो पॉइंट है ये किसका मिड पॉइंट होगा, ए और बी का। मिड पॉइंट से तो हमें यहाँ तक तो बात समझ आ चुकी होगी। अब एक और चीज़ इसमें रेशो के हवाले से कि जो हमारे पास मीडियन होती है ना, ये जो बेसिकली ये लाइन आ रही है ये हमारे पास क्या है, मीडियन है, और ये तीनों मीडियंस एक पॉइंट पे टच कर रही हैं, सही है, कट कर रही हैं, इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो ये पॉइंट हमारे पास जी मतलब सेंटरॉइड कहलाएगा। इसे जनरल तरीका क्या है हमारा, जी से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं, which mean centroid. तो जहाँ पे ये पॉइंट आ रहा है, अगर मैं सिर्फ इस मीडियन की बात करूँ, मीडियन ए की, सही है, तो ये जो पॉइंट आ रहा है ये बेसिकली क्या कर रहा है, इस मीडियन को ब्रेक कर रहा है। किस रेशो में स्टूडेंट्स ब्रेक करेगा, ये हमेशा टू बाय वन के रेशो में ब्रेक करेगा।
मतलब ये जो आपका वर्टेक्स है, इस वर्टेक्स से लेके इस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस होगा वो टू होगा फॉर इंस्टेंस, और इस, अ, सेंटरॉइड से लेके यहाँ तक का जो साइड है वहाँ तक का डिस्टेंस होगा वो क्या होगा, वन होगा, मतलब टू बाय वन का। इसी तरह अगर आप यहाँ पे देखें, इस मीडियन को अगर हम एग्जांपल के तौर पे लें कि यहाँ से एक मीडियन जा रही है जो कि वर्टेक्स बी से जा रही है, यहाँ पे हमारा सेंटरॉइड का पॉइंट है, सही सेंटरॉइड है, तो ये जो वर्टेक्स ब्रेक हुई है ये किस रेशो में ब्रेक हुई, टू बाय वन के रेशो में ब्रेक हुई, सही है, मतलब टू पार्ट यहाँ पे आ रहे हैं और एक पार्ट इसका यहाँ आ रहा है। तो यहाँ तक हमारी बात हो जाती है क्लियर किसके हवाले से, सेंटरॉइड के हवाले से। अब बढ़ते हैं हम इन सेंटर। इन सेंटर हमारे पास बेसिकली क्या होता है, याद रखिएगा, इन सेंटर हमारे पास वो पॉइंट होता है जो कि इंस्क्राइब्ड सर्कल को ड्रॉ करने में यूज़ किया जाता है, जबकि सेंटरॉइड वो पॉइंट होता है जो कि हमारे पास सरकम सर्कल को, अ, ड्रॉ करने में क्या होता है, यूज़फुल होता है, सही है। तो ये हमारे पास इन सेंटर का पॉइंट है। इसका जनरल तरीका क्या है हमारे पास, आई से हम इसको डिनोट करते हैं। और जैसे हमने सीखा सेंटरॉइड के लिए आप जो बाइसेक्टर बनाएंगे वो साइड बाइसेक्टर होगा, मतलब मीडियन होगा। इसी तरह जब आप इन सेंटर की बात करेंगे तो उस इन सेंटर को बनाने के लिए हमारे पास कौन से बाइसेक्टर आते हैं, एंगल बाइसेक्टर आते हैं। यहाँ एंगल बाइसेक्टर का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, मतलब ये जो लाइन जा रही है, अब इस लाइन ने इस एंगल को किस रेशो के अंदर ब्रेक किया हमें नहीं मालूम, लेकिन अगर हम इन सेंटर की बात करें तो यहाँ पे ये जो लाइन है ये इसे बराबर के रेशो के अंदर क्या करेगी, ब्रेक करेगी। मतलब ये कंप्लीट एंगल अगर 90 एंगल है तो ये 45 एंड 45 में क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। तो ये क्या कहलाता है हमारे पास, एंगल बाइसेक्टर कहलाता है, सही। तो यहाँ तक बातें हमें समझ आ चुकी हैं। अब बढ़ते हैं इनके फॉर्मूलाज की तरफ। अगर हम सेंटरॉइड की बात करें तो सेंटरॉइड का जनरल तरीका है हमारा जी, और जी के कोऑर्डिनेट्स एक्स और वाई होंगे। तो यहाँ पे जो एक्स आ रहा है स्टूडेंट्स, इस एक्स को आप किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे, इस एक्स के लिए हमारे पास फॉर्मूला होगा x one plus x two plus x three upon three. अब स्टूडेंट्स यहाँ x one, x two, x three क्या है, सही है। तो यहाँ से आप देखें ये जो आपके पास ए आ रहा है वर्टेक्स ए, तो यहाँ पे एक्स वन वाई वन आ गया, वर्टेक्स बी में एक्स टू वाई टू आ गया और वर्टेक्स सी में एक्स थ्री वाई थ्री आ चुका है, सही। तो ये जो x one, x two, x three हैं ये बेसिकली और कुछ भी नहीं बल्कि इन तीनों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स हैं, सही है। इसको हम एब्सीसा भी कहते हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि एक्स कोऑर्डिनेट को क्या कहते हैं तो उसे एब्सीसा के नाम से जाना जाता है। अब बढ़ते हैं हम वाई की तरफ। अगर हमें वाई फाइंड आउट करना होगा तो क्या हमें करना है, y one plus y two plus y three upon three. जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें वाई की वैल्यू मिल जाएगी। ये कहाँ से आएगा हमारे पास? तो ये जो y आ रहा है बेसिकली ये y1 plus y two plus y three upon three से आएगा, सही। और ये वैल्यूज़ आपके पास कहाँ से आएंगी? जैसे आपके यहाँ वर्टेक्स A है तो इसमें आपके यहाँ y1 शामिल है, वर्टेक्स B में y2 और वर्टेक्स C में y3 शामिल है। अब बढ़ते हैं हम इन सेंटर के फॉर्मूले की तरफ। इस फॉर्मूले में हमें A, B और C जो है ये देखने को मिल रहा है। बाकी x1, x2, x3, y1, y2, y3 आप सारे समझ चुके होंगे कि ये क्या चीज़ें हैं। ऑब्वियसली ये हमारे पास A, B और C इन तीनों वर्टिसेस के क्या हैं, कोऑर्डिनेट्स हैं। लेकिन सवाल ये आता है कि ये A, B और C इन तीनों चीज़ों को यहाँ पे किस तरीके से डिफाइन किया गया है। तो याद रखिएगा ये जो हमारे पास B से लेके C तक का जो डिस्टेंस है, सही है, ये आपके पास A कहलाएगा। मतलब कैपिटल A के सामने आपके पास क्या है, स्मॉल a। इसी तरह कैपिटल B के सामने आपके पास क्या होगा, स्मॉल b, और कैपिटल C के सामने स्मॉल c। तो ये जो A है बेसिकली क्या है, distance from point B to point C। ये जो स्मॉल c है वो क्या है, distance from point A to point B। और जो पॉइंट B और ये जो B है ये आपके पास क्या है, distance from point A to point C। एक लास्ट चीज़ इसके अंदर मैं और बता दूं कि ये दोनों तो हमारे पास बेसिकली सेंटर ही कहलाते हैं, है ना, सेंटरॉइड हो या इन सेंटर हो। एक और चीज़ का इसमें इजाफा कर ले कि जब हम किसी ट्रायंगल का सेंटर ऑफ ग्रेविटी पता करना चाहें कि उस ट्रायंगल का सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या है, सही, तो उसके लिए जो हमारे पास तरीका आता है वो सेंटरॉइड का तरीका है। मतलब जो पॉइंट इसका आ रहा है ना सेंटरॉइड का, वही पॉइंट आपका क्या होगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा। इन सेंटर आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी नहीं कहलाएगा। अगर आप इस डायग्राम को देखें तो इससे ये डिफाइन नहीं हो सकता, लेकिन अगर आप इस डायग्राम पे देखें तो यहाँ से वाज़ेह तौर पे पता चल रहा है कि ये हमारे पास क्या है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी है। तो I hope आप सबको ये जो कॉन्सेप्ट है क्लियर हुआ होगा, सही है। इंशाल्लाह in our next further videos हम इन सेंटर एंड सेंटरॉइड के हवाले से कुछ क्वेश्चंस जो है वो अटेम्प्ट करेंगे। Thank you so much for your time. मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।